नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस video में हम बात Krenge कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपका बेबी जो है वो होनहार है, भाग्यशाली है और साथ ही साथ में बुद्धिमान है। अगर आपके बच्चे में, चाहे आपका बच्चा बेबी बॉय हो चाहे बेबी गर्ल हो, ये जो तीन साइन है जो कि मैं अभी बताने वाली हूँ, वो साइन अगर आपके बच्चे के पास हैं तो समझ जाइएगा कि आपके बच्चे की किस्मत जो है वो बहुत अच्छी है, वो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली, होनहार और बुद्धिमान है। उसे कभी भी किसी भी प्रकार की कोई भविष्य में परेशानी नहीं होगी। तो चलिए सबसे पहला पॉइंट जान लेते हैं। सबसे फर्स्ट नंबर पे आता है कि अगर आपके बेबी बॉय या बेबी गर्ल के पैर की जो अंगूठा होता है, उसकी जो बगल वाली उंगली होती है, वो अगर अंगूठे से थोड़ी बहुत भी बड़ी है, थोड़ी बहुत भी, तो समझ जाइए कि आपका बच्चा बहुत ज़्यादा भाग्यशाली है। उसे कभी भी किसी भी प्रकार की कोई समस्या जल्दी नहीं होगी, चाहे वो पैसे से रिलेटेड हो, चाहे वो नौकरी से रिलेटेड हो, कुछ भी हो, मतलब वो उसका जो काम है वो हमेशा बनेगा, वो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली बच्चा है। दूसरा पॉइंट है कि अगर आपके बच्चे की हाथ की गद्दी में, हथेली में तिल है, किसी भी प्रकार का, गोल है, लंबा है, कैसा भी तिल है, तो वो जो तिल आपका बच्चा जब मुट्ठी बंद करता है तो वो जो तिल है वो मुट्ठी के अंदर बंद हो जाता है, तो समझ जाइए कि आपका बच्चा बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली है। उसके हाथों में जो धन है वो कभी भी, उसको कभी भी किसी प्रकार की धन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके पास हमेशा उसकी ज़रूरत का सामान ज़रूर मौजूद होगा, उसको जब भी पैसे की ज़रूरत होगी उसके पास पैसे की कोई भी कमी नहीं होगी। तो ये है दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट है कि अगर आपके बच्चे के शरीर पर किसी भी प्रकार का लहसुन है, मतलब लहसुन का मतलब ये नहीं जो हम सब्जियों में डालते हैं वो नहीं, जिसे हम पदम भी कहते हैं, वह है, चाहे वो ब्लैक हो चाहे वो रेड हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। वो अगर है, हाथ में है, पैर में है, या आपके बच्चे के कहीं फेस पे आपको लग रहा है, अगर वो चीज़ है तो आपका बच्चा बहुत भाग्यशाली है। आपके बच्चे को कभी भी किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होगी। आपका बच्चा बहुत होनहार है और बहुत बुद्धिमान है। वो आगे भविष्य में जो भी करेगा हमेशा सफलता पाएगा और उसको कभी भी किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जो मैंने तीन तरीके बताए हैं, इनमें से अगर एक भी आपके बच्चे के शरीर में है तो समझ जाइए कि आपका बच्चा बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली है, जो कि उसको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर नहीं है तो बिल्कुल भी परेशान ना हो, किस्मत जो है वो ऊपर वाला लिखता है और कुछ बच्चे के कर्म होते हैं, सभी के जो उनकी जो मेहनत होती है वो होती है, कर्म से किस्मत को बदला जा सकता है। तो इस चीज़ को लेके आप बिल्कुल भी परेशान ना हो अगर आपके बच्चे के पास नहीं है तो। तो ये जो, लेकिन अगर जिनके पास है तो उनके बच्चों के साथ में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये हमारे जो बूढ़े बुज़ुर्ग होते हैं, जो हमारे बड़े लोग हैं, वो हमें बताते हैं और ये काफ़ी हद तक सच भी बात होती है। तो अगर आपके बच्चे के पास में ऐसा कुछ है तो आपका बच्चा बहुत ही ज़्यादा होनहार और भाग्यशाली है। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ तक आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को SHARE कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.